Hello everyone, welcome to Splendid Moms. कैसे हैं आप सब? आज है बहुत छोटा सा very small informative video about this word T H E the. The जो वर्ड है इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो है द, बट इसको कभी-कभी दी पढ़ा जाता है। क्यों, इसके पीछे रीजन क्या है ये हम आज इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो स्टार्ट होने से पहले वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक एंड शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिए। सो टी एच ई इसको द पढ़ते हैं, छोटे बच्चे भी ये जानते हैं, बट कभी कभार इसको दी पढ़ते हैं। ये सुनिए, एक स्टोरी है, इसका टाइटल है ये the ant and the grasshopper. इस स्टोरी के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जिसमें एंट जो है बहुत हार्डवर्किंग होती है और ग्रास हॉपर लेजी इंसेक्ट होता है। So the title goes like this, the ant and the grasshopper. Title में दो बार T H E T H E है, मैंने यहाँ पे इसको दी पढ़ा, यहाँ पे मैंने द पढ़ा। The ant and the grasshopper, वो इसलिए क्योंकि टी एच ई के बाद जब वावल वर्ड आ रहा है, ए से एंट आ रहा है, A is the vowel here, हम टी एच ई को दी पढ़ेंगे, the ant and the grasshopper. इसीलिए क्योंकि ये जो वर्ड है यहाँ पे वो कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहा है। टी एच ई के बाद अगर कॉन्सोनेंट वर्ड आए तो you have to read T H E as the here. So this is the ant and the grasshopper. Similarly कुछ वर्ड्स यहाँ पे देखिए, द मून कॉन्सोनेंट वर्ड है, मून एम से स्टार्ट हो रहा है कॉन्सोनेंट से, इसीलिए the moon. Then you have the earth, earth E से स्टार्ट हो रहा है वावल से, इसीलिए the earth. Similarly the doctor, D consonant है, the doctor. The engineer, E vowel है, सो दी इंजीनियर। है ना, बहुत सिंपल सा रीजन, बट हम में से बहुतों को ये पता नहीं होता, इसलिए मैंने आज ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर किया है। वीडियो अगर पसंद आए तो जरूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें। सो द के दो साउंड्स होते हैं, the, the. The before consonant words पढ़ा जाता है, दी बिफोर वावल वर्ड्स पढ़ा जाता है। Okay, so see you in the next video. Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.